गुड इवनिंग और कुछ मजबूरियों के कारण मैं फिजिकली प्रेजेंट नहीं रहूँगा। तो जब तक मैं फिजिकली प्रेजेंट नहीं रहूँ तब तक ये क्लासेस मेरी जो है वो ऑनलाइन देखना है बच्चों। और जब मैं वापस लौट आऊँ तो वापस आने के बाद इन सारे वर्ड्स पे डिस्कशन करना, मैथमेटिक्स वगैरह सब के रिकॉर्ड करने वाला हूँ मैं, तो जैसा मौका मिलेगा वैसा मैं रिकॉर्ड करता जाऊँगा। तो पहले जो, पहला जो शब्द है, अगर नहीं दिख रहा होगा तो मैं दोबारा से लिख देता हूँ। पहला जो वर्ड है ये है प्रॉन पोजीशन, ठीक है। ये वर्ड है prone, P R O N E, prone position, P O S I T I O N. ये पहला वर्ड है प्रॉन पोजीशन। प्रॉन पोजीशन का मतलब क्या हो गया? देखो, प्रॉन पोजीशन का मतलब होता है पीठ के बल लेटना, ठीक है। पीठ के बल कैसे, पीठ के बल कैसे लेटते हैं, ठीक है, पीठ के बल नहीं, प्रॉन पोजीशन पेट के बल लेटना, इस तरह से लेट जाते हैं ना, ठीक है। तो जब ये वर्ड जो है प्रॉन पोजीशन, कोरोना के टाइम में ये खास करके बहुत ज़्यादा मशहूर हुआ था, ये बहुत कॉमन वर्ड है, ठीक है। पेट के बल लेट जाना, जैसे अगर कोई दुश्मन ने अटैक किया तो कई लोग है ना पेट के बल लेट जाते हैं, कहने का मतलब पीठ दिखा देना, यहाँ पर इसका ये भी मीनिंग होगा। लेकिन अगर हम लोग इसका प्रॉपर मीनिंग देखें तो इसका मीनिंग क्या होगा, पीठ, पेट के बल लेटना। ये खास करके चिकित्सक इस वर्ड का बहुत यूज़ करते हैं, जो अच्छे चिकित्सक होते हैं वो मरीजों को बताने के लिए। अगर किसी कारण से, किसी भी कारण से अगर कोई व्यक्ति है और उस व्यक्ति के पास काफ़ी समस्याएं हो रही है, जैसे किस तरह की समस्याएं, तो वो उसको समस्या हो रही है जैसे सांस लेने में, तो ऐसे कंडीशन में वो क्या हो जाएगा, प्रॉन पोजीशन में आ जाएगा। कैसे? Prone, P R O N E, prone, P O S I T I O N, prone position. Prone position का मतलब क्या होगा, पेट के बल लेट जाना, पेट के बल, पेट को लाद देना देहाती भाषा में, तो पेट के बल क्या होगा, वो लेट जाएगा। तो ये हो गया क्या, प्रॉन पोजीशन। तो ये मेरा पहला वर्ड था, कौन सा था इसका नाम, इस ये था प्रॉन पोजीशन। इसको वाक्य में प्रयोग कर लेना, इससे क्या है, वाक्य किसी भी तरह का एक जो है सिंपल वाक्य बना लेना है। एक बढ़िया इंग्लिश सीखने के दौरान एक बढ़िया हिंदी भी सीखी जा सकती है, या एक बढ़िया हिंदी सीखने के दौरान एक बढ़िया इंग्लिश भी सीखी जा सकती है। तो चलो हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे के अगले शब्द पे आते हैं। अगला जो हमारा वर्ड है जो लिया है, इरेडिकेशन। इरेडिकेशन का मतलब होता है उन्मूलन। क्या वर्ड है, eradication, E R A D I C A T, ठीक है, रुको कलर में पेन चेंज कर, कर लेता हूँ, नहीं तो दिखेगा ही नहीं आगे, ठीक है। T I O N eradication. Eradication का मतलब होता है उन्मूलन, eradication of poverty, V E R T Y, eradication of poverty. Eradication of poverty इसका मतलब हो गया गरीबी उन्मूलन। देखो ये सारे वर्ड्स हैं ना, ये सारे वर्ड्स बहुत काम में आते हैं, मतलब लगातार ही यूज़ में आते हैं। जो भी स्टैंडर्ड मैगजीन होती है, अच्छी जो किताबें होती है, जो तैयारी करने के लिए छात्र हैं वो लोग को ये शब्द हमेशा टकराता है, इरेडिकेशन ऑफ पॉवर्टी या सिर्फ इरेडिकेशन, इरेडिकेशन ऑफ समथिंग या इरेडिकेशन ऑफ एनीथिंग। तो पॉवर्टी का मतलब क्या हो गया? गरीबी, भुखमरी, इसका पॉवर्टी का मतलब हो गया इरेडिकेशन ऑफ पॉवर्टी यानी कि गरीबी उन्मूलन। ठीक है, यहाँ पर देखो, ये यहाँ से मैंने इस वर्ड को उठाया है, अगर सही नहीं दिख रहा हो तो इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है इरेडिकेशन। इरेडिकेशन का मतलब होता है उन्मूलन, किसी भी चीज़ का जड़ से उखड़ जाना हमेशा हमेशा के लिए। क्या होता है? इरेडिकेशन। सरकारें कोशिश करती है कि गरीबी को हमेशा के लिए ख़त्म कर दे, लेकिन वो ख़त्म नहीं कर पा रही है। कारण क्या है कि जो गरीब हैं उनके मेंटलिटी में बदलाव नहीं आ पाता है। मेंटलिटी में बदलाव आएगा तो गरीबी हमेशा के लिए क्या होगी? ख़त्म हो जाएगी। गरीबी को हमेशा हमेशा से ख़त्म करने के लिए क्या ज़रूरत है? गरीबी को प्रॉपर शिक्षा देने की ज़रूरत है, जो कि सरकार के अभिभूते के बाहर की बात लग रही है, क्योंकि गरीबों को अगर शिक्षा देना है तो उसके लिए सबसे पहले गरीबों को मानसिक रूप से तैयार करना होगा, और गरीब जो है मेंटली प्रिपेयर्ड नहीं हो पा रहे हैं। क्यों नहीं हो पा रहे हैं? क्यों? क्योंकि उनको पता ही नहीं है कि इस गांव से बाहर एक शानदार अच्छी सी दुनिया भी है जहां पे लोग हमेशा दुखी नहीं रहते हैं। देखिए, कई लोगों को मैंने सुना है कि ज़िंदगी में दुख भोगने के लिए लोग पृथ्वी पर आता है, लेकिन मेरा निजी अनुभव है कि यहाँ पर पृथ्वी पर इतने तरह के सुख हैं, इतने तरह की हैप्पीनेस है कि मत पूछिए मत। लोग स्वर्ग को छोड़ के धरती पर रहना पसंद करें, लेकिन हमारा जो अपना एरिया है जहाँ से हम लोग हैं, वहाँ पे हम लोग कभी स्वर्ग कभी नरक में झूलते रहते हैं, स्वर्ग और नरक में। क्यों? क्योंकि हम लोगों को, हमारे जो लोग हैं उनको पता नहीं है बाहर के बारे में। ठीक है, तो हम लोग आगे देखते हैं। इरेडिकेशन का मतलब क्या होता है? उन्मूलन। ठीक है, इरेडिकेशन ऑफ पॉवर्टी मतलब गरीबी उन्मूलन। अब हम लोग देखते हैं इरेडिकेशन थेरेपी। इरेडिकेशन मतलब उन्मूलन, इरेडिकेशन मतलब उन्मूलन, E R A D I C A T I O N, eradication मतलब उन्मूलन, और थेरेपी है ना, T H E R A P Y, therapy. ठीक है, इरेडिकेशन थेरेपी का मतलब होगा उन्मूलन चिकित्सा।
ऐसी चिकित्सा जिसमें कोई बीमारी जड़ से उखड़ जाए, जड़ से समाप्त हो जाए, तो क्या होगा वो? वो होगा उन्मूलन चिकित्सा। क्या होगा वो? उन्मूलन चिकित्सा, eradication of, eradication of poverty, eradication therapy, यानी उन्मूलन चिकित्सा। आई बात समझ में? चलो, तो यहाँ से हम लोग को क्या पता चला? हमें ये मालूम पड़ा कि इरेडिकेशन का मतलब क्या होता है। तो फिर से वापस देखते हैं, इरेडिकेशन ऑफ का उन्मूलन, eradication, eradi C A T I O N, eradication of, क्या इरेडिकेशन ऑफ क्या मतलब हो गया इसका? का उन्मूलन, इरेडिकेशन ऑफ का उन्मूलन, इरेडिकेशन ऑफ का उन्मूलन। ठीक है, सिंपल है, इसका मतलब समझ में आ गया। अब हम लोग आगे एक अगले शब्द पे आते हैं। वाक्य में जरूर प्रयोग करना, ठीक है, वाक्य में जरूर प्रयोग करना। रिलायंट ऑफ, है ना, क्या है ये? R E L I A N T of, reliant of. मैं यहाँ पे लिख देता हूँ R E L I A N T, reliant of. Reliant of का मतलब होता है पर निर्भर। रिलायंट ऑफ क्या होता है? पर निर्भर। रिलायंट ऑफ क्या होता है इसका मतलब? पर निर्भर। ठीक है, रिलायंट ऑफ क्या होता है? पर निर्भर, किसी के ऊपर निर्भर, किसी के ऊपर आश्रित, क्या होता है? Reliant of. You are reliant of या रिलायंट ऑन your parents, जो भी है, इसको वाक्य में प्रयोग करना है। ठीक है, कहाँ कहाँ ऑफ लगेगा, कहाँ कहाँ ऑन लगेगा, ये सब बताना मुझे आराम से। ठीक है, बस देखो अब यहीं पे का साफ हो गया मामला। ये अगला वर्ड है हमारा रिलायंट अपॉन, पर निर्भर है। ठीक है, reliant upon, R E L I A N T, reliant upon. Reliant upon मतलब पर निर्भर है। रिलायंट अपॉन का क्या मतलब हो गया? पर निर्भर है। रिलायंट अपॉन का क्या मतलब हो गया? पर निर्भर है। स्पेलिंग क्या है? R E L I A N T U P O N, reliant upon क्या मतलब हो गया? पर निर्भर है, किसी पर भी निर्भर है, यानी किसी पे क्या है? डिपेंडेंट है, किसी के ऊपर आश्रित है। समझ में आया? अब देखो, बहुत सारे बच्चे हैं जिनके फादर ऐसे काम करते हैं जिसको करने में उनके हाथों में फफोले आ जाते हैं। ठीक है, तो फफोले को क्या बोलेंगे इंग्लिश में? ब्लिस्टर्स।
B L I S T E R S, blisters. Blisters मतलब फफोले, है ना, फफोले। हाथ में जो फोका होता है ना उसको फफोला बोला जाता है। तो कभी भी अब आगे से जब भी मुझसे बातचीत करना मेरे बच्चों, तो कोशिश कोशिश करना कि अच्छी अंग्रेजी में, अच्छी हिंदी में बातचीत करो। इस तरह से मत बातचीत करना जैसे कि कोई एकदम, मतलब क्या बोलते हैं उसको, एकदम लेमैन बात करता है। क्यों? क्योंकि लेमैन जैसा लिखने से तुम्हें मार्क्स नहीं मिलने वाले, ठीक है। कुछ से कुछ लिखोगे, एकड़ा ओकड़ा जेकड़ा तेकड़ा, ऐसे वर्ड का इस्तेमाल नहीं करना है। ऐसे इस्तेमाल वर्ड्स का इस्तेमाल करने से क्या होता है, पर्सनालिटी नीचे की तरफ चली जाती है। तो ऐसे शब्द का इस्तेमाल नहीं करना है, हमेशा प्रिस्क्रिप्ट लैंग्वेज का इस्तेमाल करना है। जो हमारे बच्चे जिनके 90% एबव जिसके मार्क्स आए हैं टेंथ ट्वेल्थ में, अभी जिसको हमने पढ़ाया, जिसको हमसे जुड़ा हुआ है, उन सारे बच्चों के साथ मैंने देखा कि उन सब की जो है इंग्लिश और हिंदी दोनों ठीक है, मतलब ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा है, लेकिन ठीक है। उसी तरह मैंने इंजीनियरिंग कॉलेज में जो पढ़ाया और जिसके 95, 98 ऐसे करके मार्क्स आ रहे थे, जो मेरे छात्र थे, उन लोगों को मैंने देखा कि उन लोगों का जो लैंग्वेज पे कमांड है ना, वो बहुत अच्छा था, बहुत बढ़िया, एकदम शानदार। और जो बच्चे अच्छा नहीं कर पा रहे थे उनके यहाँ तो अलग ही कहानी है। तो देखो कई सारे टीचर्स भी हैं ऑनलाइन वगैरह से, खानजी वगैरह हैं, तो अनाप शनाप बोलते रहते हैं, तो जाने दो उनको या उसके जैसे लोगों को फॉलो नहीं करना है, ठीक है। क्या है, अच्छी अंग्रेजी और अच्छी हिंदी ज़रूरी है। कुछ लोग जो पास करते हुए दिखाई देते हैं उसको कई लोग पैसे पे लेकर के आते हैं, ये मेरा निजी अनुभव है, तो उस पर ज़्यादा नहीं जोर डालना है और ध्यान भी नहीं देना है उसके ऊपर में। अब हम लोग देखते हैं डिप्लेशन रीजन क्या होता है इसका, रिक्तीकरण क्षेत्र। डिप्लेशन, डिप्लेशन मतलब क्या होगा, रिक्तीकरण। D E P L E T I O N, depletion, R E G I O N, depletion region. इसका मतलब क्या होता है, रिक्तीकरण क्षेत्र। रिक्त मतलब खाली होना, रिक्तीकरण क्षेत्र, रिक्तीकरण क्षेत्र क्या हो गया, डिप्लेशन रीजन, रिक्तीकरण क्षेत्र, ठीक है। क्या हो गया ये, डिप्लेशन रीजन, रिक्तीकरण क्षेत्र, ठीक है। ये क्या मतलब हो गया, खाली कर देना, डिप्लीशन, डिप्लीशन रीजन, रिक्तीकरण क्षेत्र हो गया। समझ में आया इसका क्या मतलब हुआ। अब देखते हैं डिप्लेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, ठीक है। अब डिप्लेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज आगे देखते हैं इसका मतलब क्या होगा। पहले मैं डिप्लेशन वर्ड को बताऊंगा। डिप्लेशन, डिप्लेशन का मतलब क्या, रिक्तीकरण। D E P L E T I O N, depletion, depletion of natural resources, depletion of natural resources, resource ऐसे लिखते हैं, R E S O U R C E S, depletion of natural resources. इसका मतलब हो गया प्राकृतिक संसाधनों की कमी, प्राकृतिक संसाधनों की कमी, संसाधनों की कमी, प्राकृतिक संसाधनों की कमी, डिप्लीशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, प्राकृतिक संसाधनों की कमी। अब क्या है ना कि ये बड़ा अच्छा शब्द है, एक ही वर्ड को कई बार देखेंगे, अच्छे से डीप से देखेंगे, कॉपी कलम लेकर के बैठना और सारे वर्ड्स को लिखना। ये सब वर्ड्स ऐसे वर्ड्स हैं जो सीधा जो है ना मतलब एकदम अलग लेवल पे लेकर के जाएंगे, तो इसलिए ज़रूरी है। तो हम लोग जो है शब्दों को इस तरह से करेंगे कि हमें ये सारे शब्द जो हैं वो याद रहें, समझदारी से हम लोग सब चीज़ों को देखेंगे, ठीक है, सारे वर्ड्स को देखेंगे, ठीक है। डिप्लेशन रीजन, रिक्तीकरण क्षेत्र, डिप्लेशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, रिक्तीकरण क्षेत्र, आप एकदम बढ़िया, ज़्यादा वर्ड है नहीं इसमें, इतने ही वर्ड्स हैं, इन्हीं को खूब प्रैक्टिस करना है, खूब ज़्यादा अच्छे तरीके से। अब हम लोग देखते हैं डिप्लीशन लेयर, रिक्तीकरण परत, ठीक है। डिप्लीशन लेयर, लेयर मतलब परत, परत होता है ना, ये स्किन के भी कई सारी परतें होती है, तो उसी तरह ये वर्ड क्या है, depletion layer, D E P L E T I O N, depletion, depletion layer. Depletion layer का मतलब क्या हो गया, डिप्लेशन लेयर का मतलब हो गया रिक्तीकरण परत। डिप्लेशन लेयर का क्या मतलब था, रिक्तीकरण परत। डिप्लेशन लेयर, रिक्तीकरण परत, डिप्लेशन रिक्तीकरण, कोई चीज़ का खाली होते जाना, धीरे धीरे खाली होता ना, उसको क्या बोलेंगे, डिप्लेशन। छोटे बच्चे को ऐसे शब्द समझाना थोड़ा कठिन होता है, लेकिन मुश्किल नहीं है, बार बार कोशिश करके हम इसको सिखा सकते हैं, फोटो दिखा करके सिखा सकते हैं और इसको और डायनेमिक बना सकते हैं। मेन है सिखाना ऐसे शब्दों को, और बहुत ईजी है। पाँच साल का बच्चा ऐसे शब्दों को सीख सकता है, फाइव इयर्स का बच्चा, ठीक है, पाँच साल का बच्चा, चूँकि गांव के बच्चों को इन्वायरमेंट ही नहीं मिलता इसलिए वो नहीं सीख पाते हैं, लेकिन हम यहाँ सिखाने के लिए हैं। लेकिन अब जो है ना, जो 100% गांव को जो मेरा टाइम का देने का स्ट्रेटजी था वो थोड़ा मैंने चेंज किया है कि शहर में भी मैं थोड़ा समय दूंगा और इस तरीके से जो है वो गांव के बच्चे को यहाँ लेकर के आऊँगा ताकि वो अच्छे स्कूल्स वाले के संपर्क में आए और अपना जो है मेंटलिटी को चेंज करे। नहीं तो शहर की सुविधा तो गांव में हम ले गए, लेकिन गांव की मेंटलिटी जो है उसको बदलना ज़रूरी है, अन्यथा वो सब पानी में चला जाएगा। अब देखते हैं डिग्रेशन, डिग्रेडेशन रेट, गिरावट की दर, डिग्रेडेशन रेट है ना, क्या होगा? Degradation, D E G R A D A T I O N, degradation rate. इसका मतलब हो गया गिरावट की दर, गिरावट की दर, डिग्रेडेशन रेट क्या हो गया? गिरावट की दर। डिग्रेडेशन, डिग्रेडेशन मतलब क्या होगा? गिरावट। लैंड डिग्रेडेशन यानी जमीन की गिरावट, यानी जमीन के में जो क्वालिटी थी उसकी गिरावट, क्या हो गया? लैंड डिग्रेडेशन, जमीन के अंदर जो क्वालिटी थी उसकी गिरावट हो गई, क्या हो गई? लैंड डिग्रेडेशन। तो डिग्रेडेशन मतलब क्या हो गया? गिरावट। ठीक है, कितना आसान है। तो देखो अगला शब्द हम लोग देखते हैं। अगला शब्द हमारा क्या है? डिग्रेडेशन ऑफ की गिरावट। आगे एक ही वर्ड है, उसको उसी को पकड़ के चलेंगे। डिग्रेडेशन ऑफ क्या है? D E G R A D A T I O N, degradation of, है ना, क्या हो गया? कि गिरावट, ग्रेडेशन ऑफ की गिरावट, क्या हो गया? डिग्रेडेशन ऑफ की गिरावट। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं एक और शब्द। एक और शब्द क्या है? बिसाइड्स। बिसाइड मतलब के अतिरिक्त, के अतिरिक्त, ठीक है। Besides, B E S I D E S, इसका मतलब हो गया, बिसाइड्स का मतलब हो गया के अतिरिक्त, अतिरिक्त मतलब इस अलावा, के अतिरिक्त, ठीक है, बिसाइड्स के अतिरिक्त, बिसाइड्स के अतिरिक्त क्या हो गया? के अतिरिक्त, बिसाइड के अतिरिक्त। अगला देखते हैं बिसाइड, बिसाइड, ये देखिए एस हटा दिया हमने, क्या है B E S I D E, beside. Beside का मतलब हो गया के बगल में, के बगल में। बिसाइड का मतलब क्या हो गया, के बगल में, ठीक है। बिसाइड मतलब क्या हो गया, के बगल में। अब अगला शब्द को देखते हैं, ठीक है, अगला शब्द को देखते हैं बिसाइड that. क्या है, beside that, B E S I D E, beside that. Beside that का क्या मतलब हो गया, बिसाइड that का मतलब हो गया इसके अलावा, बिसाइड that इसके अलावा, ठीक है। बिसाइड that का क्या मतलब हो गया, इसके अलावा। देखो ये सारे शब्द जो है ना, हिंदी भी समझना है और अंग्रेजी भी समझना है, और जो इसको समझ लेगा ना वो बड़ा अच्छा कर जाएगा, है ना। बिसाइड that इसके अलावा, ठीक है। बिसाइड्स का मतलब के अतिरिक्त, बिसाइड के मतलब के बगल में, बिसाइड that मतलब इसके अलावा, बिसाइड that के का इसका मतलब ये भी हो गया उसके अलावा, बिसाइड that इसके अलावा, और इसका मतलब हो गया उसके अलावा भी, बिसाइड that इसके अलावा या उसके अलावा, इसके अलावा या उसके अलावा, ठीक है। तो ये हो गया बिसाइड that इसके अलावा, बिसाइड that उसके अलावा, बिसाइड that इसके अलावा या बिसाइड that उसके अलावा, ठीक है। तो ये बेसिक्स वर्ड्स हैं जिसको सब लोगों को जानना ही है, जानना ही चाहिए। हर एक व्यक्ति जैसे जैसे इन शब्दों को जानता रहेगा वो स्मार्ट और स्मार्ट और स्मार्ट होता जाएगा। तो ये सारे वर्ड्स हैं, इनको कैसे उपयोग करना है, तो इनको उपयोग करना है वाक्य में। इसको सबको जो है ना, सारे बच्चों को जब इसको देख रहे हो तो देखते समय इसको रोकोगे, जब इच्छा करेगा पॉज करोगे, वर्ड्स लिखोगे, मीनिंग्स लिखोगे, मेरी बातें सुनोगे जो मैंने बोली है, इसके बाद उन सारे वर्ड्स को वाक्य में उपयोग करोगे। एक हिंदी का वाक्य बनाना, ताकि रिक्तिकरण क्या मतलब हो गया, परत क्या हो गया, गिरावट की दर क्या हो गई, की गिरावट क्या हो गई, के अतिरिक्त क्या हो गया, के बगल में, इसके अलावा, उसके अलावा, ये सब का मीनिंग समझोगे तो एक वाक्य हिंदी में बनाओगे, एक वाक्य इंग्लिश में बनाओगे। कोशिश करोगे कि अगर पेरेंट्स हैं, अगर वो बता सकते हैं तो उनकी सहायता लेनी, नहीं तो जब मैं रहूँगा तो मेरी सहायता लेना। मैं सैटरडे और संडे को भी अवेलेबल हूँ इस बार, और एकदम आराम से जो है पूरी अच्छे तरीके से पूछताछ करनी है, आगे ढंग से पढ़ाई करनी है।